ज्योतिष में राहु को लेकर काफी भ्रांतियां हैं, इसलिए आज राहु की संपूर्ण चर्चा इस वीडियो के माध्यम से कर रहे हैं। वैसे राहु एक छाया ग्रह हैं जो स्थान व साथी ग्रह के अनुसार परिणाम देते हैं। एक तरह से ये साथी ग्रह को प्रबल बनाते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार राहु स्वर भानु नामक एक असुर का सिर है। समुद्र मंथन के समय जब अमृत निकल रहा था, तब स्वर भानु नामक राक्षस देवताओं के बीच बैठकर दिव्य अमृत की कुछ बूंदें पी लेता है, जिसके बाद उसे सूर्य और चंद्रदेव पहचान लेते हैं और मोहिनी अवतार लिए भगवान विष्णु को बता देते हैं। इसके पहले कि अमृत उनके गले के नीचे उतरता है, विष्णु जी अपने सुदर्शन से उनका गला काट देते हैं। खगोलीय दृष्टि से राहु का कोई अस्तित्व नहीं है, परंतु ऐसा कहा जाता है कि सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आता है तब पृथ्वी पर पड़ने वाली चंद्रमा की छाया राहु ग्रह की अनुयायी करती है। वैदिक ज्योतिष में राहु ग्रह को एक क्रूर ग्रह माना जाता है। हिंदू वैदिक ज्योतिष में राहु ग्रह को कठोर वाणी, जुआ, दुष्ट कर्म, त्वचा के रोग एवं धार्मिक यात्राओं का कारक ग्रह माना गया है। जिस जातक की कुंडली में राहु शुभ अवस्था में हो तो वह जातक सुंदर और आकर्षक व्यक्तित्व वाला होता है। जातक साहसी और समाज में प्रभावी व प्रतिष्ठान बनाता है। कुंडली में शुभ स्थित विराजमान राहु किस्मत को चमका देता है। इसके साथ ही जातक तेज बुद्धि वाला और समाज में मान सम्मान और यश प्राप्त करता है। बात अगर कुंडली में कमजोर राहु की की जाए तो जातक को इससे नकारात्मक परिणाम देखने को मिलते हैं। कमजोर राहु के प्रभाव से जातक में कपटी और धोखाधड़ी की भावनाएं जन्म लेती हैं। इसके साथ ही ऐसा व्यक्ति मांस और मदिरा का सेवन बहुत करता है और वो धर्म के क्षेत्र में, भगवान के क्षेत्र में उसका मन नहीं लगता या भटक जाता है। इसके साथ ही ऐसे व्यक्तियों के मन में बहुत गंदे गंदे विचार आते हैं। यदि हम उपाय की बात करें तो राहु के उपाय के लिए आप काले कुत्ते को रोटी खिला सकते हैं, घर में मछलियां हो तो मछलियों को दाना डाल सकते हैं। इसके साथ ही अपने घर में या अपने साथ राहु यंत्र रख सकते हैं। यदि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो और इससे आपको कोई जानकारी मिली हो तो कृपया कर आप इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।